हाय फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है rasoivibhaki यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे पालक से बना हुआ एकदम नए तरीके की नाश्ता की रेसिपी, जिसे आप बहुत आसानी से और कम समय में बिना कोई तामझाम के बना सकते हैं। एक बार इस रेसिपी को बनाकर आप खा लेंगे तो गारंटी है कि इसे हफ्ते में चार दिन बनाएंगे। यहाँ पे हमने 500 ग्राम पालक लिया है। पालक को तीन चार पानी अच्छे से धोकर ले लिया है और पालक के डंठल को काट कर निकाल दिया है पहले ही। अब यहाँ पे पालक को थोड़े छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके तैयार कर लेना है। इस तरीके से इन्हें ज़्यादा बारीक महीन भी नहीं कटना है और ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है। तो इस तरीके से कट करके सारे पालक को तैयार कर लेना है। तो यहाँ पे इसमें पालक के डंठल को बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है, सिर्फ पत्ते का ही इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पे पालक तैयार हो गए हैं तो इनको साइड में रखेंगे। अब यहाँ पे लेंगे एक मिक्सी का सबसे छोटा वाला जार। अब इसमें डालेंगे दस बारह लहसुन की कलियाँ, साथ ही डालेंगे चार पाँच हरी मिर्च और हाफ इंच अदरक का टुकड़ा। तीखा यहाँ पे कम या ज़्यादा कर लीजिएगा। अब यहाँ पे डालेंगे आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच डालेंगे काली मिर्च और साथ ही डालेंगे बहुत सारा धनिए के पत्ते, जो डंठल के साथ ही डालना है। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी ताकि ये अच्छे से ग्राइंड हो सके। चलिए अब इन्हें ग्राइंड करके इनका फाइन पेस्ट बना लेते हैं। तो यहाँ पे बहुत ही परफेक्ट मसाले जो हैं तैयार हो गए हैं। तो अब इन्हें हम साइड में रखेंगे और चलते हैं गैस की तरफ। अब पैन अच्छे से गर्म है तो इसमें डालेंगे एक चम्मच सरसों का तेल। यहाँ पे आप रिफाइंड ऑयल, बटर, जो भी आपके पास अवेलेबल तेल हो वो आप ले सकते हैं। साथ ही डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा और यहाँ पे डालेंगे तीन मीडियम साइज बारीक महीन काटा हुआ प्याज। और प्याज को इसमें अच्छे से मिला लेना है, इन्हें ज़्यादा पकाना नहीं है, बस मिला लेना है। यहाँ पे प्याज की क्वांटिटी आप तीन से चार पाँच ले सकते हैं, पर इसे कम नहीं रखना है। साथ ही डालेंगे इसमें थोड़ा सा किशमिश और थोड़ा सा काजू डालेंगे और थोड़ा सा डालेंगे आलमंड्स। अब इन्हें भी इसमें बहुत अच्छे से मिला लेना है लगातार चलाते हुए। यहाँ पे सारी चीज़ें भूनते समय गैस को मीडियम फ्लेम पे ही रखें। तो चलिए यहाँ पे सारी चीज़ें अच्छे से मिल गए हैं। तो अब इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले। अब इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच पाव भाजी मसाला और एक छोटी चम्मच डालेंगे गरम मसाला और साथ ही एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर। अब सारी चीज़ों को इसमें बहुत अच्छे से लगातार चलाते हुए मिला लेना है। बस इन्हें अच्छे से मिला लेना है, पकाना नहीं है। तो चलिए सारी चीज़ें अच्छे से मिल गए हैं।
तो अब इसमें डालेंगे पिसा हुआ मसाला। तो इसमें हम पूरा मसाला नहीं डालेंगे, सिर्फ़ दो चम्मच मसाले इसमें डालेंगे और बाकी के मसाले हम बचा लेंगे, इसे हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। अब मसाले को इसमें अच्छे से मिलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए इसमें अच्छे से भून लेना है इस तरीके से। चलिए मसाले अच्छे से भुन गए हैं तो अब इसमें ऐड करेंगे कटा हुआ पालक। अब पालक को इसमें अच्छे से मिला लें और इन्हें तब तक भुनें जब तक पालक इसमें अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। इन्हें पूरी तरीके से इसमें सॉफ्ट कर लेना है। ये देखिए, बिल्कुल इस तरीके से पालक को इसमें भून लेना है। तो चलिए यहाँ पे पालक जो है अच्छे से भून गए हैं तो अब इसमें हम ऐड करेंगे चार मीडियम साइज़ आलू और इन्हें हमने अच्छे से मैश करके ले लिया है। आलू को इसमें बहुत अच्छे से मिला लेना है। तो यहाँ पे आलू की क्वांटिटी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपनी फैमिली के हिसाब से। तो यहाँ पे आलू को हमने बहुत अच्छे से मिला लिया है। तो अब इसमें नमक ऐड करेंगे स्वाद अनुसार और साथ ही ऐड करेंगे एक चम्मच नींबू का रस। इसके जगह पे आप इसमें चाट मसाला, आमचूर का पाउडर भी डाल सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से इसमें मिला लेना है। अब मिलाते हुए इन्हें तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से इसमें भून लेना है और इन्हें लगातार चलाते हुए भूनना है ताकि सारी चीज़ें इसमें बहुत अच्छे से भून जाए और आलू को इसमें बिल्कुल सूखा कर लेना है भूनकर इस तरीके से। तो यहाँ पे बहुत ही परफेक्ट स्टफिंग तैयार हो गया है। तो चलिए गैस को बंद करते हैं और इन्हें अच्छे से ठंडा होने देंगे। अब यहाँ पे बाउल में डालेंगे एक कप बेसन और साथ ही डालेंगे दो चम्मच चावल का आटा और साथ ही डालेंगे पिसा हुआ मसाला जो हमने बचा कर रखा हुआ था। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और साथ ही डालेंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसका परफेक्ट घोल तैयार कर लेना है। यहाँ पे पानी एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालते जाएँ और घोल मिलाते जाएँ। इस तरीके से इसका परफेक्ट घोल तैयार कर लेना है। अब यहाँ पे घोल को पाँच से छः मिनट के लिए लगातार चलाते हुए अच्छे से फेंट लेना है, हाथ को थोड़ा जल्दी जल्दी चलाते हुए, बिल्कुल इस तरीके से। तो अब यहाँ पे घोल जो है बहुत ही परफेक्ट तैयार हो गया है। इस घोल का गाढ़ापन मैं आपको दिखा देती हूँ। बिल्कुल इतना गाढ़ा रखना है, ये देखिए, ना इसे ज़्यादा गाढ़ा रखना है और ना ज़्यादा पतला रखना है। एक मोटा सा लेयर इस तरीके से आ जाए, बिल्कुल इतना गाढ़ा रखना है। तो चलिए अब इन्हें हम साइड में रखते हैं।
अब यहाँ पे स्टफिंग अच्छे से ठंडा हो गया है तो इसमें हम छोटे छोटे टिक्की बना लेंगे। टिक्की का साइज़ यहाँ पे बड़ा या छोटा अपने पसंद से कर सकते हैं। तो हम इतने छोटे छोटे टिक्की बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल इस तरीके से। यहाँ पे हम टिक्की का साइज़ ना ज़्यादा बड़ा रखेंगे और ना ज़्यादा छोटा। बिल्कुल इस तरीके से सारी टिक्की हम तैयार कर लेंगे। बहुत ही आसान तरीके से और कम समय में इस रेसिपी को आप बनाकर तैयार कर सकते हैं और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए यहाँ पे हमने सारी टिक्की तैयार कर लिए हैं। तो चलते हैं गैस की तरफ़। अब यहाँ पे पैन अच्छे से गर्म है तो हम इसमें डालेंगे रिफाइंड ऑयल। यहाँ पे आप कोई भी तेल ले सकते हैं। चलिए इस घोल में हम एक टिक्की डालेंगे और इन्हें अच्छे से इसमें कोट कर लेंगे। अब इन्हें तेल में डाल देंगे इस तरीके से। तो यहाँ पे इन्हें फ्राई करने के लिए तेल को मीडियम गर्म करना है। तेल को यहाँ पे ज़्यादा गर्म नहीं करना है। अब इन्हें नीचे से तीन से चार मिनट तक अच्छे से सेक जाने दें, तभी इन्हें उलट पलट कर अच्छे से सेक लें, जब तक इसमें गोल्डन ब्राउन कलर ना आ जाए। इन्हें फ्राई करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, सिर्फ़ छः से सात मिनट का टाइम लगता है। तो चलिए यहाँ पे सारी टिक्कियाँ अच्छे से फ्राई हो गए हैं तो सबको निकाल लेते हैं। और इसी तरीके से सबको फ्राई कर लेना है। फ्रेंड्स, आज की रेसिपी आप लोग को कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। इस वीडियो को आप Facebook पेज से देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो ज़रूर कर दीजिएगा। बहुत ही कम समय में ये बनने वाला नाश्ता है। जब कुछ नया खाने का मन करे तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए यहाँ पे हमने सारे टिकिया फ्राई करके निकाल लिए हैं। तो इस रेसिपी का नाम है palakchap. तो फ्रेंड्स, इस palakchap को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस रेसिपी को जितना बनाना आसान है, ये खाने में उतना ही स्वादिष्ट लगता है। इस रेसिपी को एक बार ट्राई करना तो बनता है। ट्राई करने के बाद हमें कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नए रेसिपी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें। Thank you.